हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है। तो आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं जो हमारा प्रीवियस ईयर सीटेट का क्वेश्चन है वो, ठीक है। तो हम लोग जो करेंगे क्वेश्चन को वो इजी लेवल से लेके टफ लेवल की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो पहले छोटे छोटे थोड़ा आसान क्वेश्चन है उसको कर लेते हैं। तो देखो जैसे पहला क्वेश्चन दिया है, how many one by six are there in three one by three, है ना। थ्री वन बाय थ्री के अंदर वन बाय सिक्स कितने हैं ये अपने को मालूम करना है। तो कैसे मालूम करेंगे, बहुत आसान है। तो पहले इसको पूरा चेंज करो, तो three by three one by three को हम लोग लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे आप, थ्री थ्री जा नाइन और एक टेन, है ना, टेन बाय थ्री लिख सकते हैं, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं, ये टेन बाय थ्री है, अब टेन बाय थ्री को कितना बनाना है, वन बाय सिक्स के हिसाब से चलना है हमें, किस किसके हिसाब से चलना है, वन बाय सिक्स। तो आप क्या करो, यहाँ पे डेनोमीटर में सिक्स है तो यहाँ भी डेनोमीटर में आप क्या लेके आ जाओ, सिक्स लेके आ जाओ। अगर मुझे यहाँ पे डेनोमीटर में सिक्स लाना है तो मैं क्या करूँगा, तो आप बोलोगे आप यहाँ पे सिक्स लाने के लिए दो से मल्टीप्लाई करोगे, तो कर दो दो से मल्टीप्लाई, किया हमने दो से मल्टीप्लाई, ये ट्वेंटी हो गया और यहाँ सिक्स आ गया, है ना। तो कितना आ गया, ट्वेंटी बाय सिक्स आ गया। अच्छा कितने ट्वेंटी बाय सिक्स है, है ना, कितने वन बाय सिक्स है इसके अंदर। देखो ये ट्वेंटी बाय सिक्स किससे बना है, one by six, one by six, one by six. अगर तीन बार रहेगा तो क्या होगा, अगर तीन बार रहता है तो आप बोलोगे थ्री बाय सिक्स। अगर इसी तरह चार बार होता है तो आप क्या बोलोगे, फोर बाय सिक्स। तो इसी तरह कितनी बार है, ट्वेंटी बार है, है ना। तो पूछा वही है कि कितनी बार सिक्स है, तो आप बोलोगे कि कितनी बार है, तो ऑप्शन होगा फोर, ट्वेंटी टाइम्स है, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन था, कैसे करना समझ में आ गया आपको। एक क्वेश्चन और भी इस टाइप का कराता हूं मैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। तो इस क्वेश्चन को करते हैं, कैसे करना है देखो आसान है। देखो इसके अंदर ये थ्री नहीं है, ये बाय मिस्टेक हो गया, तो आपको थ्री नहीं लेना है यहाँ पर, ठीक है। थ्री पार्ट यहाँ पर नहीं है। क्या one by ten are in six by five, six by five में वन बाय टेन कितना है ना, सवाल में क्या है, सिक्स बाय टेन में one by six by five में, सॉरी सिक्स बाय फाइव में वन बाय टेन कितना है। तो आपको आसान है, सिर्फ आपको क्या करना है, नीचे दस बनाने के लिए दो से मल्टीप्लाई करना है। तो मैं दो से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो आ गया बारह। तो आपने बोला कि बारह कितना है, बारह। बस आपको क्या करना रहता है, डेनोमीटर सेम करना रहता है, तो आंसर आपका आ जाता है। तो बहुत आसान है, है ना। तो आप देखते ही डायरेक्ट बता सकते थे कि नीचे दस बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, दो से मल्टीप्लाई, तो मैं ऊपर दो से मल्टीप्लाई करता हूँ तो बारह हो गया, तो बारह हमारा आंसर हो गया। पाँच सेकंड का आंसर था, ठीक है। पाँच सेकंड में आंसर आपका आ गया होता, ठीक है। आपको बस मेथड मालूम होना चाहिए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पेपर फर्स्ट का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
A number is smaller than half of 100, एक नंबर है smaller than half of 100। पहला कंडीशन क्या बोल रहा है, एक नंबर है हाफ है किसका, 100 का, 100 का आधा है, ठीक है, ये पॉइंट हो गया। फिर दूसरी बात क्या बोल रहा है, and lies between 4 tens and 5 tens. और उसके बाद सेकंड कंडीशन क्या बोल रहा है, पहली बात तो क्या बोला कि हाफ ऑफ 100, 100 का आधा यानी कि कितना हो गया 50, पहली बार ये बोला। फिर दूसरा क्या बोला, 40 और 4 टेंस एंड 5 टेंस के बीच में, यानी कि 40 और 50 इन दोनों के बीच में, ठीक है, 40 और 50 के बीच में, ये क्लियर हो गया आपका। फिर आगे क्या बोल रहा है, one digit is one less than 10 digit, एक डिजिट जो है इस वन लेस वो कम है 10 डिजिट से, है ना। अब क्या बोला, एक डिजिट जो है 10 डिजिट से कितना है, एक कम है। और आगे क्या बोला, if the sum of digit is 7 और सम ऑफ डिजिट 7, डिजिट का सम कितना होना चाहिए, 7 होना चाहिए। तो डिजिट का सम 7, ये देखो जैसे ये बोला ना डिजिट का सम 7 है, वहीं पे आप समझ गए कि आंसर क्या होगा। तो 40 और 50 के बीच में कितना नंबर होता है, 41 होता है, 42 होता है, 43 होता है, और 44 होता है, 45 होता है, 46 होता है, 47 होता है, 48, 49, 50, इतने होते हैं। बट जैसे ही बोला if the sum of digit is 7, digit का सम 7 होना चाहिए, ठीक है। तो डिजिट का सम 7 कौन सा है, तो आप देखते ही समझ जाओगे कि डिजिट का सम 7 कहाँ है, यही है। और क्या है बताओ, और तो कहीं नजर नहीं आ रहा है, 4 2 6, और कहीं नहीं आ रहा है, इसका मतलब यही हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है। बहुत आसान था, जैसे ही बोला डिजिट का सम 40 और 50 के बीच में होना चाहिए और डिजिट का सम कितना होना चाहिए, 7 होना चाहिए, हमारा फाइनली आंसर आ गया। समझ में आया सभी को कैसे करना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। तो जैसा दिया हुआ है, in a school there are 360 student, school के अंदर 360 स्टूडेंट है, of which 2/3 are girls, जिसमें से 2/3 क्या है, गर्ल्स है, ठीक है। टोटल स्टूडेंट कितनी है, 360, जिसमें से कितने हैं गर्ल्स, 2/3 है, and the rest are boys, और बाकी बचे क्या है, वो लड़के हैं, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। अब आगे बोल रहा है कि 3/4 of the number of boys are player. क्या बोला, 3/4 ऑफ द प्लेयर, ये 3 है यहाँ पर, हाँ, 3/4, ये क्या है, 3/4, तो यहाँ पे आप लिख लो 3, 3/4 of the number of the boys are player, ठीक है। The number of the boys who are not player, तो जो वो बॉयज मालूम करना है जो प्लेयर नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले क्वांटिटी कितनी है टोटल, 360, तो हमने देखा 360। अब 360 में से बॉयज कितनी है और गर्ल्स कितनी है वो पहले आप अलग कर लो। तो 360 में से आपको देखेंगे टू थर्ड आर गर्ल्स, है ना, टू थर्ड यानी दो पार्ट जो है गर्ल्स हैं। अगर दो पार्ट गर्ल्स है तो बॉयज कितना, एक पार्ट है। तो मैं क्या बोलूंगा, अगर एक पार्ट गर्ल्स है एक पार्ट बॉयज है तो बॉयज कितने हैं, तो आप बोलोगे बॉयज जो होंगे आपके वो होंगे 120 और जो गर्ल्स होंगे वो कितना होंगे, वो होगा आपका 240। ठीक है, तो गर्ल्स कितने हो गए, 240 हो गए, और बॉयज कितने हो गए, वन थर्ट, वन ट्वेंटी हो गया ना, वन ट्वेंटी प्लस टू फोर्टी कितना हो गया, 360 हो गया। अब बॉयज के अंदर आ जाओ, three fourth number of the boys are player, इसमें से क्या बोला, थ्री फोर्थ, कितना बोला है, three fourth of the boys are player. चार में से तीन पार्ट जो है, 120 को कितने पार्ट में डिवाइड करना है हमको, चार पार्ट में। तो चार में से जो तीन पार्ट है वो क्या है, प्लेयर है। ठीक है, और क्या बोल रहा है, बाकी जो बचा एक पार्ट वो प्लेयर नहीं है। तो चार पार्ट का मतलब कितना होता है, 90, और एक पार्ट बचा तो बचा कितना, 30। ठीक है, तो हमें पूछा है कि कितने प्लेयर नहीं है, तो हमारा क्या आएगा, 30, यही हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो बात को समझना, सबसे पहले क्या बोला है, स्कूल के अंदर 360 बच्चे हैं, 360 बच्चे में से लड़कियां कितनी हैं, तो आपको बताया गया है कि लड़कियां जो है टू थर्ड है। लड़कियां कितनी है, टू थर्ड है। बॉयज़ कितने बचे, वन थर्ड बच गया ना, टू थर्ड में से टू पार्ट लड़कियां हैं और एक पार्ट लड़के हैं। अब लड़कों में से जो प्लेइंग कर रहे हैं, जो खेल रहे हैं, वो कितनी है, थ्री फोर्थ है, यानी चार में से तीन पार्ट है। चार टोटल कितना है, 120, 120 में से तीन पार्ट बॉयज हैं, यानी कि 90 बॉयज हैं। फिर बचा कितना, बचा आपका एक पार्ट बचा, तो वो एक पार्ट क्या है, वो बॉयज का जो है प्लेयर है, वो प्लेयर जो खेल नहीं रहे हैं। ठीक है, समझ में आ गया कैसे करना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Find the sum of place and face values of 6 in 4 3 7 6 9। मैं लिख देता हूँ 4 3 7 6 डबल नाइन। इसमें क्या बोला, find the sum of place and face value. Place और फेस वैल्यू, किसका प्लेस और प्लेस और फेस वैल्यू बोला है, 6 का बोला है। ठीक है, प्लेस और फेस वैल्यू 6 का बोला है, तो ऐसा नंबर जिसके लास्ट में 6 आने वाला है, है ना, तो वही होगा हमारा आंसर। ठीक है, आसान था, कर लिए। तो प्लेस वैल्यू कितना है भाई, तो प्लेस और फेस वैल्यू कितना है, इसमें देख लो, ये हो गया आपका 600 और प्लस 6, प्लस करोगे तो 606। हमको मालूम था कि लास्ट में क्या आने वाला है, लास्ट में 6 आने वाला, तो ये देखते ही हमको समझ में आ गया कि लास्ट में 6 आने वाला, तो हमने लिख दिया। ठीक है, सभी को समझ में आया कैसे करना था, बहुत आसान था। ठीक है, फेस वैल्यू कितना था इसका, सिक्स था, और प्लेस वैल्यू कितना था, सिक्स हंड्रेड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following is irrational number. देखो ये तो इरेशनल नंबर नहीं हो सकता, टू बाई फाइव है, इसका मतलब कितना होता है जीरो पॉइंट फोर जीरो, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। तो सिर्फ यही हमारा final right answer, irrational number हो सकता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। Sum and difference of two numbers are twenty one and eleven. दो नंबर ले लो, सम कितना है ट्वेंटी वन और डिफरेंस कितना है इलेवन, ठीक है। पहला नंबर ये ले लिया, दूसरा नंबर ये ले लिया, सम कितना था ट्वेंटी वन, डिफरेंस कितना था eleven. Find the greater number, greater number find करना है यानी कि एक्स फाइंड करना है। कर दो दोनों को ऐड, जैसे ही ऐड करेंगे तो वाई वाई कट जाएगा और ये कितना हो जाएगा, तो आपको दिख रहा है ये थर्टी टू हो जाएगा और ये टू एक्स हो गया और ये दोनों कट गया तो कितना आ गया सोलह। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई सिक्सटीन आ गई। तो ग्रेटर वैल्यू पूछा है तो ग्रेटर वैल्यू कितना आ गया सिक्सटीन आ गया। तो कौन सा है भाई, फाइंड द ग्रेटर नंबर, तो ये आपका सही आंसर है। देखो ये नहीं आएगा फाइव जो कि रॉन्ग है, सिक्सटीन सही आंसर आएगा, ठीक है। Sum and difference of two numbers are find the greater, greater number बोला है तो सिक्सटीन आएगा, ठीक है। अगर स्मॉलर नंबर बोलता तो हो सकता है कि वो आ जाता है ना, मगर यहाँ पे ग्रेटर बोला है इसलिए यहाँ पे क्या आएगा सिक्सटीन आएगा, ठीक है। क्लियर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। Which of the following fraction is greater than one by two and less than. अब ये फ्रैक्शन देखना है, इसके अंदर कौन सा ऐसा है जो एक सौ दो और एक सौ तीन बटे चार जो वन बाय टू है ना, वन बाय टू से बड़ा है और क्या बताया है इससे बड़ा है और छोटा किससे थ्री बाय फोर से, थ्री बाय फोर से छोटा है, है ना। यानी कौन सा ऐसा है जो वन बाय टू से बड़ा है और थ्री बाय फोर से छोटा है। यानी ऐसा भी मैं बोल सकता हूँ कि वन बाय टू और थ्री बाय फोर के बीच में है, ये करना है, ठीक है। बहुत आसान है। तो सबसे पहले ये देखो, आपको ये ले लेना है, कैसे लोगे देखो थ्री बाई एट दिया है, फोर बाई फाइव दिया, थर्टी वन बाई फोर्टी दिया, नाइन बाई ट्वेंटी दिया, सेवन बाई टेन दिया है। तो आप देखो इसका जो डेनोमीटर का पार्ट है वो देखो, बस डेनोमीटर में देखोगे यहाँ दस है, यहाँ पे बीस है, यहाँ पे चालीस है, यहाँ पे पाँच है और यहाँ पे आठ है। अब इसको बना लो आप सेम, ठीक है, उसका एलसीएम ले लो, सेम बना लो। तो मैं बोलता हूँ कि इसका एलसीएम क्या होना चाहिए, तो इसका एलसीएम बीस तो नहीं हो सकता क्योंकि एट के टेबल में नहीं आता, चालीस हो सकता है, आठ के टेबल में भी आता है, पाँच के टेबल में भी आता है, बीस के टेबल में भी आता है और दस के टेबल में। यानी एलसीएम क्या होगा, उसका एलसीएम बनने वाला है आपका चालीस। अगर मुझे तीन बाई एट को बनाना है, थ्री बाई एट को अगर मुझे चालीस बनाना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे नीचे जो है ना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देखो मैं पूरा अच्छे से समझा देता हूँ पहले, फिर इसको शॉर्ट में कैसे करना रहेगा वो बताऊंगा। क्या है यहाँ पे थ्री बाई एट फिर उसके बाद दूसरा जो है फोर बाय फाइव, फिर थर्टी वन बाय फोर्टी, फिर उसके बाद नाइन बाय ट्वेंटी, फिर सेवन बाय टेन। ठीक है, तो 40 बनाना इसको, अगर इसको 40 बनाना तो किससे मल्टीप्लाई करोगे आप, तो ऊपर दो से मल्टीप्लाई, नीचे दो से मल्टीप्लाई, तो नीचे से ऊपर से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई, चालीस बनाना है ना, यहाँ पे पाँच से मल्टीप्लाई करो, ऊपर भी पाँच से, तो कितना आ जाएगा, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फोर्टी, सेम आ गया फोर्टी। फिर यहाँ पे देखो फोर्टी बनाना है तो पाँच को नीचे फोर्टी बनाना है ना, तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, आप बोलोगे यहाँ पे आठ से मल्टीप्लाई करना है, तो यहाँ पे एट से मल्टीप्लाई किया, यहाँ पे एट से, यहाँ थर्टी टू आ गया, नीचे फोर्टी आ गया। फिर यहाँ पर देखो सेम करना है तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, तो किसी से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं क्योंकि यहाँ पे पहले से चालीस बना हुआ है। फिर ये वाला देखो दो से मल्टीप्लाई कर लो, कितना हो गया एटीन, एटीन बाय फोर्टी, और यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, चार से, तो क्या हो जाएगा अट्ठाईस। ठीक है, ये अट्ठाईस हो गया। ठीक है, सभी को समझ में आया। तो इसको बनाने के लिए ना देखो अपने को मालूम है कि नीचे चालीस लाना है, तो ये पूरा नीचे इतना टिटम्मा लिखने की ज़रूरत नहीं है, इतनी ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं, बस हमारे दिमाग में ये होना चाहिए इसको चालीस बनाना है ना ये पार्ट को, आठ को, तो हम लोग क्या करेंगे कि आठ को मल्टीप्लाई कर देंगे, ये जो पार्ट है आठ, आठ को मल्टीप्लाई कर देंगे, किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना, पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, है ना, तो चालीस बन रहा है। तो इसका मतलब सिर्फ ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करो, समझ में आया बात, सिर्फ ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करो, आठ को पांच बार मल्टीप्लाई करोगे तो चालीस बनने वाला है, तो सीधा ऊपर वाले को सिर्फ मल्टीप्लाई करो, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन लिख दिया। फिर उसके बाद यहाँ पे पाँच है नीचे, है ना, नीचे कितना है पाँच, पाँच को कितने से मल्टीप्लाई करोगे तो चालीस होगा आठ से, तो सिर्फ ऊपर वाले को मल्टीप्लाई करो, है ना, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पे जाओ थर्टी वन, थर्टी वन वाले को कितने से मल्टीप्लाई करने का है, थर्टी वन वाले को चालीस, तो थर्टी वन वैसे ही लिख दो क्योंकि चालीस पहले से है। फिर उसके बाद नौ, है ना, आगे बीस दिया नीचे, तो बीस को किससे मल्टीप्लाई करोगे चालीस बनेगा, दो से, तो ऊपर को दो से मल्टीप्लाई करो अठारह। फिर आखिरी वाला जो दस दिया, दस को चार से मल्टीप्लाई करोगे तो चालीस बनेगा, तो ऊपर वाले सात को भी चार से मल्टीप्लाई करो, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप लिखना है। देखो यहाँ पे भी अट्ठाईस था, ऊपर लिख दिया अट्ठाईस, अठारह अठारह, थर्टी वन, है ना, यहाँ पे थर्टी वन था, थर्टी वन हो गया, थर्टी टू, थर्टी टू हो गया। फिर यहाँ पे आपका पंद्रह था, यहाँ भी पंद्रह आ गया। ठीक है, बहुत आसानी से हमने पूरा लिख लिया। ठीक है, तो ये इतना टाइम आपका बच जाता, समझ में आया, इतना आपका टाइम बच जाता, ये लिखना नहीं पड़ता। ठीक है, अब ये जो वन बाय टू, इसको भी चालीस बना लो, वन बाय टू को भी चालीस बनाना है, तो इसको किससे मल्टीप्लाई करूंगा, बीस से, तो ऊपर भी बीस से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा आपका बीस, और यहाँ पे मल्टीप्लाई करोगे ये हो गया आपका दस से मल्टीप्लाई किया ना, चार दाम चालीस, दस तीस, बीस और तीस के बीच में कौन सा है, बीस और तीस के बीच में कौन सा है, बीस और तीस के बीच में तो आपको नजर आ रहा है बीस और तीस के बीच में सिर्फ अट्ठाईस है, ठीक है। तो अट्ठाईस, अट्ठाईस किसका फ्रैक्शन है, सेवन बाय टेन का, अट्ठाईस किसका फ्रैक्शन है, सेवन बाय टेन का। तो यही हमारा फाइनल आंसर आएगा, ठीक है। बहुत आसान था, कैसे करना है आपको, आपको समझ में आ गया होगा, है ना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन में दिया है कि सोनू नाम का एक बंदा है और इस सोनू नाम के बंदे के पास पाँच दर्जन टॉफ़ी है। कितने दर्जन टॉफ़ी? पाँच दर्जन। तो सोनू के पास कितना दर्जन टॉफ़ी है? पाँच दर्जन। और पाँच दर्जन टॉफ़ी का मतलब क्या होता है? एक दर्जन यानी बारह, और पाँच दर्जन मतलब बारह पंजे साठ, तो बारह पंजे साठ। तो सोनू बंदे के पास, सोनू भैया के पास कितने टॉफ़ी हैं? साठ टॉफ़ी है। इतनी बात तो क्लियर हो गई। अब क्या करते हैं साहब, he gives one third of this to Amita. अब उसमें से वो क्या करते हैं, वन थर्ड जो है अमिता को दे देते हैं। तो इनके पास जो अमिता को दे दिए वन थर्ड, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करते हैं, उसके बाद और दरिया दिली दिखाते हैं और two five of this to Anil को दे देते हैं, फिर टू फाइव अनिल को दे देते हैं, फिर उसके बाद and one twelve of this to Hamida, फिर जो बचता है उसमें से वन ट्वेल्व किसको दे देते हैं, हमीदा को दे देते हैं। The number of toffees with left with Sonu is, तो सोनू के पास कितने टॉफ़ी बचे हुए हैं ये अपने को पता करना है, ठीक है। तो अब देख लो, बहुत आसान है, दो मेथड मैं बताऊंगा कैसे कैसे करना है आपको। कितने लोगों को दिया गया है, सबसे पहले अमिता को दिया गया है, फिर उसके बाद किसको दिया गया, अनिल को दिया गया है, ठीक है। और किसको दिया गया, अनिल को। और किसको दिया गया, अनिल के बाद हमीदा को दिया गया है, ठीक है, क्लियर। अब बताओ इसको किसको कितना दिया गया है, अमिता को वन बाय थर्ड, साठ का वन बाय थर्ड निकाल दो, तो साठ का वन बाय थर्ड कितना होता है, बीस निकाल दिया गया। तो हमीदा को कितना गया, बीस गया। आ, अमित को कितना गया, अमिता सॉरी अमिता को कितना गया, बीस गया। फिर उसके बाद two by five of this to Anil, two by five, साठ का टू बाय फाइव, तो साठ का टू बाय फाइव कितना होता है, है ना, वन पार्ट कितना होता है साठ का, टू बाय फाइव के हिसाब से देखें तो साठ को आप टू बाय फाइव से डिवाइड कर दो, पाँच का पारा बारह, बारह दूना चौबीस, यानी चौबीस गया अनिल के पास। फिर उसके बाद number of toffees left with Sonu, उसके बाद हमीदा को कितना दिया गया, वन बाय बारह, साठ का वन बाय बारह कर लो, बारह पंजे साठ, तो पाँच मिला इसको भी, इसको थोड़ा कम मिला हमीदा बेचारी को, है ना, सिर्फ पाँच ही मिला। अब देख सकते हो किसको कितना मिला, देखो ये 20, 24, 5, 29 हो गया और 20, 29 और 20 कितना हो गया, उनतालीस और 10 उनचास, उनचास तो इसने बांट दिया, 49 को बांट दिया, बचा कितना इसके पास, 11 बचा, है ना, क्या बचा, सिर्फ 11 बचा इसके पास 60 में से, तो हमारा फाइनली आंसर कितना होगा, 11। ठीक है, एक मेथड ये था जैसे आपको समझ में आया, है ना, आराम से हमने बेसिकली कर लिया। ठीक है, दूसरा क्या है, कैसे करने का है वो बता देता हूं मैं। अच्छा, यहाँ पे अगर आपको समझ में आ रहा वन बाय थ्री कैसे निकाला मैंने, टू बाय फाइव, बहुत आसान है यार। 60 का वन बाय थ्री बोलो, 3 से डिवाइड किया 20 बार तो कितना आ गया 20। तो इस तरह से मैंने किसको दे दिया था, अमिता को 20 दे दिया था। क्लियर हुआ। इसी तरह बाकी लोगों को भी हमने किसी को टू बाय फाइव देना तो उसको टू बाय फाइव भी दे दिया था। ठीक है, दूसरा मेथड क्या है कि आप क्या करो, सबको ऐसा ले लो, one by three, two by five और वन बाय ट्वेल्व। ठीक है, तीनों का ले लिया, one by three, two by five और वन बाय ट्वेल्व ले लिया हमने। अब देखो तीनों का ले लो आप एलसीएम, तो तीनों का एलसीएम कितना होता है, तो 12, 5 और 3, तीनों का एलसीएम अगर मुझे मालूम है तो कितना होता है, 60 होता है। अगर आपको एलसीएम मालूम है तो फौरन कर लोगे, 60 होता है। यानी इसको 60 बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ये बात तो मैंने ट्रिक सिखाया ना एक पिछले क्वेश्चन में, है ना, 5 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। इसको किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो आप बोलोगे 60 बनाने के लिए 5 को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा 12 से, इसको करना पड़ेगा 12 से, इसको करना पड़ेगा 20 से, इसको भी करना पड़ेगा 20 से। तो यहाँ आ जाएगा 20 बाय साठ, यहाँ पे आ गया बारह दूना चौबीस, है ना, और यहाँ पे 60, यहाँ पे कितना हो गया 5 60। तो आपका एलसीएम कितना आ गया, तो आपने बताया एलसीएम, अरे सॉरी, यहाँ पे डेनोमीटर कितना आ गया, तो 60 आ गया। ऊपर जो सम किए तो कितना आ गया, 49। तो 60 में से उसने कितना खर्चा किया, उन साठ, उन फोर्टी नाइन आया ऊपर, न्यूमरेटर में 49 आया। तो 60 में से 49 को उसने स्पेंड कर दिया, तो बचा कितना, 11 बचा। आप ऐसा भी कर सकते थे, है ना, ये भी मेथड आप इस्तेमाल कर सकते हो। सभी को समझ में आया। इसके बाद हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।